आज 16 दिसंबर है। आज का दिन पूरे देश में विजय दिवस के रूप में मनाया जाता है। 1971 में आज ही के दिन भारत ने पाकिस्तान पर ऐतिहासिक जीत हासिल की थी और पाकिस्तान को दो हिस्सों में बांट दिया था। आज इस घटना को बावन साल पूरे हो गए हैं। 1971 के युद्ध के दौरान पाकिस्तान के तिरानवे हजार सैनिकों ने भारतीय सेना के सामने घुटने टेककर और नाक रगड़कर आत्मसमर्पण कर दिया था। यह युद्ध पूर्वी और पश्चिमी दो मोर्चों पर लड़ा गया था। पूर्वी पाकिस्तान में भारतीय सेना ने चारों तरफ से हमला बोल दिया। साथ ही पश्चिमी सीमा पर राजस्थान के लोंगेवाला मोर्चे पर पाकिस्तान के हमले को नाकाम करने में तेईस पंजाब बटालियन और भारतीय वायुसेना के विमानों ने सराहनीय प्रदर्शन किया। युद्ध में भारत की तीनों सेनाओं, थल सेना, वायुसेना और नौसेना ने पाकिस्तान को हरा दिया। 1971 के ऐतिहासिक युद्ध पराक्रम को याद कर भारतीय सेना की वीरता और साहस को सलाम कर और युद्ध में सर्वोच्च बलिदान देने वाले अमर सैनिकों को श्रद्धांजलि दी गई। पूर्व वायु सैनिक कल्याण संघ IWAN nagpur और अमर जवान स्मारक समिति 16 दिसंबर 2023 को अमर जवान स्मारक अजानी चौक nagpur में 1971 विजय दिवस मनाया गया। कार्यक्रम में बड़ी संख्या में तीनों सेनाओं के पूर्व सैनिक, परिजन, महिलाएं, नागरिक एवं विद्यार्थी उपस्थित थे। कार्यक्रम की अध्यक्षता कर्नल अभय पटवर्धन ने की। उन्होंने स्वयं 1971 के युद्ध में भाग लिया था। अपने भाषण में उन्होंने भारतीय सेना के पराक्रम को रेखांकित किया। ब्रिगेडियर सुनील गांव पांडे सेवानिवृत्त ने अपने भाषण में युद्ध की सफलता की कहानी सुनाई। ईवान के महेश अंबोकर और मधुकर भंडारकर ने स्वागत भाषण किया। कैमरा पर्सन अजित कुंवर के साथ क्षितिजा देशमुख की रिपोर्ट।